हाई तोड़ी वियर गूंग तु लेर्ण फाइल इन पाइथन तो फाइल हम इसलिए लेर्ण करते हैं ताकि सेगेंडरी श्टूरेश अगर आपको कोई फाइल है उसको आप लीड और राइट कर सकें ए फर एजम्पल यहां पर जो है अब अग्वन करेंगे प्रकूर को करेंगे इस यह सेखना और ओकूर सक्काम हाई तो प्रकूर करेंगे तो आपको फाइल अगर आप यूज़ करेंगे तो रीड बोड के लिए और राइट के लिए फाइल अगा तो mode को क्या मीनिंञ है कि यह अपैमा ले-स-secondary storage space है इसमें मैंने file open किया कि अगर read-mode में करेंगे एवल हम उसको read कर सकते हैं उसमें कोई content write नहीं कर सकते हैं उसको add नहीं कर सकते हैं जब कि write mode में हम उसको add कर सकते हैं तो only left-mind function is open and close and clean, click tab. उसको सबसब्सक्राइब करताक है रिब storage करने के लिए लग एक तो कि अनम जब है लोन फिर अम जब पाकून हे और यह लोन है गोग एप लगे लिकान अग्षप दो भी ओ के अब मुझे फाइल रीड करना है जो डेस्टॉप है इसका पाथ देख लेते हैं क्या है आपका यह इसका पाथ है यूजर टीचर पर डेस्टॉप तो हम अपने कोड में लिखते हैं मालजे f आपको फाइल है open और यहां पर two times आपको फाइल करना होगा हर जग और डेस्टॉप के बार फाइल का नहीं फाइल 1.txt यहां आप फाइल open कर लेंगे उसके बार फाइल को प्रिंट करना है अगर हम f प्रिंट कराते हैं तो वह क्या प्रिंट करेगा फाइल हैंडल है पर हमें प्रिंट कराना है कि उसमें content है f.read फिर shift enter करेंगे तो जो भी आपके फाइल में content है वो यह डिस्पले कर इस तरह की से आप फाइल को read कर सकते हैं अगर फाइल आपको line by line read करनी है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा इस code में आप फाइल open कीजिए पहले उसके बाद for का look लगाते है और line in, line by line हमें read करना है किसमें f से और इसके बाद colon होगा, print line यह line by line जो है यह फाइल को read कर ले तो आप देखिए, यह line by line फाइल को read कर रहा है और उसको एक लाइन का difference आ रहा है मैं चाहता हूं कि हम यह find करें कि कितनी word exist कर रहे हैं इस file में उसके लिए एक string में function होता है split, line.split और split किस बेस पर करें एक space के base ठीक है जैसे हाँ high उसमें एक space है फिर how हो है तो इसलिए वो इस तरीके से इसको read करें तो अगर हम इस program को run करेंगे अब तो यह array बनाएगा उस array में हर एक word को store करेगा पहले इसने high read किया फिर space को as a splitter work किया है फिर space के बाद जो word आया है उस फिर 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 यहां पर दिखिए यहां पर line change है यहां पर backslash end है लास्ट पर backslash end नहीं है इसका reason क्या है अगर आप file को एक बार देखें यह जो file है और इसमें content को अगर हम देखें तो जैसे scroll down करेंगे यू के बाद हम scroll down नहीं कर पार है क्योंकि हमने enter नहीं प् तो अब यू के बाद भी backslash end प्रेंट होगा इसको हम save कर लेते हैं और check कर लेते हैं कि अब हम इस program को run करेंगे तो क्या यहां backslash end आएगा तो answer है yes आएगा तो आप देखिए यहां भी backslash end आ रहा है तो जब भी line read हो रही है तो उसमें splitter कैसे walk कर रहा है इस पेस की आप कॉमा की तरह भी splitter यूज़ कर सकते हैं कॉलं की तरह भी यूज़ कर सकते हैं ऐसे ही अब हम file और क्या यूज़ कर सकते हैं वह हम देखते हैं मा लेज़े आपको count करना है total कितनी line है तो हम उसके लिए क्या program लिखें एफ open आपने क्या x in f line की जगर x आप लिख सकते है यह तो variable नहीं है हमें x in f देखना है फिर उसको मैंने print करा लिया और फिर last में i को print कराया है कि total number of line कितने है तो i equal to zero से था इस program को जो हम रन करेंगे zip enter यह अभी current file 1 में यह content है hi how are you i am fine what are you total number of lines कितने है 3 अगर हमने यह count करना है कि यह तो splitter था था हम यह count करना है total number of words कितने है ठीक है तो total number of words काउंट थाने के लिए हम ही क्या करना होगा हमने splitter लगाया और जो length है हर एक token उसको देखा कि हर एक token में कितने length exist कर रहे तो उसके लिए यह program मने बनाया है हर एक token को वह as a one word मानेगा उसको आप counter में use कर सकते हैं तो इसको हम भी दिखते हैं तो total number of words आपके यहां पे find हो गए तो इसमें कैसे find हो गए क्योंकि आपने यह देखा कि length of tokens जो इसने tokens हर एक line को हर एक line को token में divide किया है तो total number of token कितने 3 तो length of token क्या हो गए 3 तो i equal to पहले में क्या add हो गए 3 अगर उस line में 3 words है तो अगर आप इस program को देखें तो इसमें कितने words है 1,2,3,4 इसलिए हर एक line को यहां मैंने tokens में divide किया है और print किया है तो यहां पहले line में 4 token है 4 word है फिर 2nd line में 3 फिर 3 total count कर दिया 10 इस तरह के से total number of words भी आप find कर सकते हैं आपके file में कितने exist कर रहे है अब मैं क्या करना चाहरा हूँ अब एक file के content को open करना चाहरा हूँ और उसको किसी और file2.txt में write करना चाहरा हूँ और write करने के तुनार मैं यह चाहरा हूँ कि starting में उसमें यह print हो कि उस line में कितने word exist कर रहे है ठीक है तो हमने क्या किया x in f भलब f आपका handle है file handle है तो x हम search कर रहे है file handle में x हर एक line को represent करेगा x.split हमने किया और splitter क्या use किया space तो tokens एक array बना लेगा जितने भी उस line में word exist कर रहे है तो अगर three word exist कर रहे है तो tokens में कितने भी आ जाएंगे array में three elements तो first line में क्योंकि यह four word exist कर रहे है तो पहले में क्याएगा four फिर f1.write f1 consignal है दूसरी file का जो हमने create कर रहे है file 2.thd का अभी आप देखिए desktop में हमारा file 1 exist कर रहा है और इसको create करने के बाद file 2 भी exist करेगा और उसमें क्या write होगा पहले total words write होगे फिर उसकी length write होगी और फिर जो file 1 में content था वो हर एक line में write हो जाएगा फिर हमने दूसरा file को successfully close कर दिया है अब इस program को run करते है shift enter किया program में successfully run कर गया है हमें एक दूसरा file मिलेगा जिसमें same content होगा पर total number of word count यहां देखे फाइल 2 भी create होगा है तो file 1 में यह content है और file 2 देखते है उसमें क्या है file 2 में total words 4 और फिर file 1 का content फिर 3 फिर 3 फिर 3 फिर उसलिक और में file 1 की contents है इस तरह के से आप हाड़िस जो आपका secondary storage है उसमें आप file read कर सकते हैं उसको write कर सकते हैं उसमें total number of words find कर सकते हैं splitter आप to decide कर सकते हैं space as a splitter work करेगा कोई all symbol as a splitter work करेगा So this is file, file के introduction हमने learn किया और इसमें हमारा benefit यही है file को learn करने में कि अगर कोई secondary storage में आपकी file है उसको successfully आप read कर सके उसमें कोई operation आप perform कर सकें जब हम data science की बात करते हैं तो इसमें file का इंपॉर्टन रूप है Thank you झाल झाल